दोस्तों आज मैं लेके आ गया आपके लिए excel का एक बहुत ही बेहतरीन ट्रिक जिसमें हम सीखने जा रहे हैं एक सिंगल वैल्यू का अगर मल्टीपल आंसर हैं तो वो कैसे पॉपुलेट कराएं, वो भी एक सेल पे। आइडली आप यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन है हमारा वो कहता है सोहन यहाँ पे अवेलेबल है जो कि यूनिक है, मगर दूसरी जो मेन शीट है उसमें सोहन यहाँ पे एक बारी है, यहाँ पे एक बारी है, यहाँ पे एक बारी है और सबके जो आंसर्स हैं वो अलग-अलग है। तो अगर हम xlookup लगाएंगे तो क्या इसका आंसर आ सकता है? जी नहीं, इसका आंसर सिंगल फर्स्ट वैल्यू आएगा। चलिए लगा के देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे लगाया इक्वल्स टू xlookup, मैं लुकअप वैल्यू सेलेक्ट करी, कॉमा एरे हो जाता है कॉलम ए पूरे का पूरा, कॉमा कॉलम बी और ब्रैकेट क्लोज, सिंपल। इससे हमें क्या दिया, सबसे पहला वाला आंसर जो सोहन था, यहाँ पे देखिए सोहन डे, सबसे पहला वाला आंसर इसने यहाँ पे लाके पॉपुलेट करके दे दिया। बट हमें चाहिए सारे के सारे आंसर। तो आप लोगों ने एक फॉर्मूला सुना होगा टेक्स्ट ज्वाइन, मगर अब मैं अगर टेक्स्ट ज्वाइन के थ्रू बताऊं, आप में से बहुत जने कमेंट करेंगे सर हमारे पास टेक्स्ट ज्वाइन फंक्शन है ही नहीं। तो मोस्टली हर एक पर्सन के पास जो फंक्शन होता है वो होता है Concate. तो आज हम जो फॉर्मूला लगाने जा रहे हैं वो हम Concate फंक्शन के थ्रू लगाएंगे। चलिए लगा के देख लेते हैं। मैंने पुट किया इक्वल्स टू Concate, सबसे पहले बोलता है टेक्स्ट वन। अब टेक्स्ट वन में क्या करेंगे, हम एक लॉजिकल टेस्ट सप्लाई करेंगे। लॉजिकल टेस्ट क्या बोलेगा, मेरा IF condition बोलेगा अगर ये नेम इसके अंदर कहीं भी है तो उनकी जितनी भी वैल्यू है मुझे इस सेल पे लाके दे दो। तो अप्लाई करते हैं। मैंने बोला इफ, सबसे पहले बोलता है लॉजिक टेस्ट। लॉजिक टेस्ट है, मैंने जैसे बोला दिस इज इक्वल्स टू, मैंने बोला अगर ये नेम इक्वल्स टू है इस पूरे के पूरे कॉलम के अंदर, तो उसके बाद मैंने कॉमा दिया, then says value if true, अगर ये मिलता है तो क्या लाके दो, अगर ये मिलता है तो पूरे का पूरा मुझे कॉलम बी में जो भी रिजल्ट है वो लाके दो, नहीं तो अगर नहीं मिलता तो मैंने कहा नहीं मिलता तो ब्लैंक कर दो। दैट्स इट। मैंने ब्रैकेट क्लोज कर दिया और एक और बारी ब्रैकेट और एंटर प्रेस किया। सी इसने मुझे आंसर दे दिया, बट आंसर इसने कैसे दिया है मुझे, सोहन की आप यहाँ पे देखिए ये वाला सोहन है, हमने यहाँ पे सर्च किया, एक का आंसर है 676, सेकंड सोहन का आंसर है 844, थर्ड सोहन का आंसर है 724। तो यहाँ पे देखिए 676, 844 और 724। बट आप बोलेंगे ये तो एक ही सेल पे आ गया without any spaces, without any segregation, तो हम इसे अलग कैसे करें? तो चलिए हम वापस इस फॉर्मूले में चलते हैं, F2 दबाते हैं। अब ये जो फाइनल आंसर है ये हमारा किसके थ्रू लेके आया, कॉलम बी बी, राइट। इसमें जो भी था ये हमारा फाइनल आंसर लेके आया। तो मैं बोलता हूं अगर मेरा column B B final answer लेके आ रहा है तो उसमें एक काम करो, मुझे एंड दो, एंड मतलब एक और मैं इसके साथ एक सेग्रीगेशन के लिए कुछ दे देता हूं। मैंने कहा बी बी तो आंसर आ रहा है, मुझे उसको सेग्रीगेट कर दो। मैंने कोट्स के अंदर हाइफन डाल दिया और फिर से कोट्स बंद कर दिया, दैट्स इट, और एंटर प्रेस किया। और ये देखिए आपके जो आंसर हैं वो बिल्कुल सेग्रीगेट हो चुके हैं। अगर आप हाइफन नहीं डालना चाहते, एफ प्रेस करिए इसको, एफ टू में जाइए और लास्ट वाले से आप हाइफन हटाइए और एक स्पेस दे दीजिए और एंटर, एंड सी हर एक आंसर आपका अलग-अलग हो चुका है। और इसी फॉर्मूले को मैं नीचे तक जाता हूं, मैं फॉर्मूला पेस्ट करता हूं और देखता हूं सबके आंसर आए हैं। ओके, ये देखिए, दैट मींस आशीष जो है हमारे पास, उनका मल्टीपल टाइम्स नेम था और मल्टीपल टाइम नेम्स के होने के बावजूद जितने भी आंसर थे वो सारे के सारे यहाँ पे पॉपुलेट हो गए हैं। तो ये Concate फंक्शन आपके हर एक जने के excel में मिल जाएगा, जिनके पास भी 2013 एंड अबव है उनको जरूर मिल जाएगा। आप ये Concate फंक्शन के थ्रू मल्टीपल आंसर्स ला सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना और इस वीडियो को जितना हो सके जो भी excel सीखना चाहें उन सभी के साथ शेयर जरूर करना।